आप सभी का home study zone YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। आज अपन एक आकृति वर्ग और आयत के बारे में अध्ययन करेंगे। सबसे पहले अपन लेंगे वर्ग और नेक्स्ट वीडियो के अंदर अपन आयत को पढ़ेंगे, उनको समझेंगे। आयत और वर्ग दो आकृति दिखने में एक जैसी है, ठीक है ना। दोनों आकृतियों के अंदर भुजा चार चार होती है और कोण है वो प्रत्येक कोण 90 डिग्री यानी समकोण होता है। और दोनों आकृति के अंदर जो चार कोण होते हैं चारों नब्बे नब्बे डिग्री के होते हैं और उन चारों का योग होता है 360 डिग्री, ठीक है ना। अब फर्क केवल इतना है कि वर्ग के अंदर चारों भुजाओं का मान समान होता है, चारों भुजाओं का मान समान होता है, यानी एक भुजा पाँच सीएम है तो तीनों अन्य भुजा भी पाँच पाँच सीएम की होगी। और आयत के अंदर यदि आमने सामने की भुजा समान होती है, ठीक है ना। जैसे ये आयत है, अब आमने सामने की भुजा कौन सी होगी, ये और ये आमने सामने की, ये और ये आमने सामने, ठीक है ना, दोनों आमने सामने। तो ये यदि पाँच सीएम हुई ना तो यह भी कितनी होगी, पाँच सीएम होगी। और ये दो सीएम है तो ये भी कितनी होगी, दो सीएम ही होगी, ठीक है। ये आयत और वर्ग कक्षा तीन से लेकर के दस तक आपके लिए महत्वपूर्ण होगा। इनका हर एग्जाम के अंदर आपको क्वेश्चन देखने को मिलता है और सामान्य जानकारी के अंदर सबसे अच्छा टॉपिक जो वर्ग और आयत का ही है। इनका अपन वर्ग का परिमाप और क्षेत्रफल, आयत का भी परिमाप और क्षेत्रफल और इन विकर्ण और इन आयत और वर्ग की परिभाषा और इनके अंतः कोणों का योग, इन सब के बारे में अपन अध्ययन करेंगे। आप वीडियो को अंत तक देखते रहे और यदि अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना भी ना भूलें, ताकि हमारा भी हौसला बढ़ता रहे और ऐसे ऐसे वीडियो आपके सामने हम लाते रहें। सबसे पहले अपन पढ़ते हैं जो वर्ग है, जो वर्ग की परिभाषा। परिभाषा अपन आकृति को देख करके भी आसानी से बना सकते हैं, यानी बार बार इनको रटनी नहीं है। रटने से क्या है कि दो तीन दिन बाद में आप भूल जाते हो, ठीक है ना। आकृति बनाएंगे सबसे पहले और फिर अपन परिभाषा बनाएंगे आकृति के माध्यम से। देखिए, ये मैंने रख दी तीन सी एम, तो सभी अन्य भुजा भी कितनी होगी? तीन सी एम होगी। ठीक है, आप यदि कोई भी आकृति ऐसी दे रखी है और चारों भुजाएँ समान है तो आप सीधा इनका नाम रख दोगे वर्ग। क्या नाम रखोगे? वर्ग। अब इनकी अपना परिभाषा बनाएँगे। और ये चारों कोण है ना, ये चारों कोण समकोण है। समकोण मतलब क्या है? नब्बे डिग्री। कितने? नब्बे डिग्री। सभी के सभी कोण नब्बे डिग्री के। अब इनकी परिभाषा बनाएँ, यानी परिभाषा देखो, ये खाका कैसा है? चार भुजाओं से। तो अपन कहेंगे वर्ग जिसे पूछ लिया जाए किसे कहते हैं, तो कहेंगे चार भुजाओं से घिरी बंद आकृति। चार भुजाओं से घिरी बंद आकृति जिनके चारों भुजाओं का मान समान हो एवं चारों कोण का मान भी समान हो। तो यह परिभाषा है। अपन परिभाषा लिखते हैं, किसकी परिभाषा? वर्ग की। ठीक है ना, वर्ग की परिभाषा चार भुजाओं से घिरी, चार भुजाओं से घिरी बंद आकृति, चार भुजाओं से घिरी ऐसी बंद आकृति, ऐसी बंद आकृति जिसकी चारों भुजाएँ, चारों भुजाएँ समान हो एवं चारों कोण समकोण हो। हाँ, तो अब अपन एक आयत की, ये वर्ग की आकृति बना लेते हैं और इनका मान अपन रख देते हैं चार चार सी एम। कितना? चार सी एम। ठीक है ना। अब अपन सबसे पहले इनका क्षेत्रफल ज्ञात करते हैं। क्या ज्ञात करते हैं? क्षेत्रफल। अब वर्ग का क्षेत्रफल ज्ञात करने का सूत्र है भुजा स्क्वायर। क्या है? भुजा स्क्वायर। ठीक है, सबसे पहले अपन इनका क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे, यानी भुजा स्क्वायर है तो भुजा कितनी है? चार सी एम है। सभी भुजाएँ चार चार सी एम है। तो अपन यहाँ लिखेंगे कि क्षेत्रफल बराबर भुजा स्क्वायर, तो अपन करेंगे चार का स्क्वायर। अब चार का स्क्वायर करेंगे नहीं, चार का चार से गुणा किया तो कितना आ जाएगा, सोलह सी एम स्क्वायर आ जाएगा। कितना आ जाएगा, सोलह सी एम स्क्वायर। तो यह तो हो गया क्षेत्रफल। अब अपन परिमाप ज्ञात करते हैं, तो परिमाप ज्ञात करने का सूत्र क्या है कि परिमाप बराबर, परिमाप बराबर, परिमाप का मतलब होता है चारों भुजाओं का योग, चार चार आठ चार बारह और चार सोलह। परिमाप भी कितना आएगा, सोलह आएगा। अब ये क्षेत्रफल तो अपन ने जो ये है ना, इनके बीच का ये बीच वाली दूरी, ये गैप, ये कितनी है, ये ज्ञात किया क्षेत्रफल, ठीक है ना। अब परिमाप तो यानी ये इन भुजा बाहरी लंबाई कितनी है वो करते हैं। परिमाप ज्ञात करने सूत्र है चार गुणा भुजा, तो अब चार तो सूत्र के है, ये चार और गुणा भुजा भी कितनी है चार, चार का चार से गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, यह भी कितना आ जाएगा, सोलह आ जाएगा, ठीक है ना। अब आप ऐसा मत सोचना कि जो ये परिमाप और क्षेत्रफल का मान समान आया है तो क्या भुजा का मान अलग होगा तो भी समान आएगा, बिल्कुल समान नहीं आएगा, ठीक है ना। ये मैंने क्या रख दी है तब ये सोलह और सोलह आया है। यदि आप पाँच रख दोगे ना तो पाँच रखोगे, जैसे मैं इनकी भुजा पाँच सी एम रख देता हूँ, दूसरा यहाँ पर एक आकृति बना देता हूँ, ये पाँच पाँच और पाँच। अब इनका क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे तो क्षेत्रफल ज्ञात करने का सूत्र क्या है, भुजा स्क्वायर, तो पाँच का क्या करेंगे, स्क्वायर करेंगे तो कितना आ जाएगा, पच्चीस आ गया क्षेत्रफल, ठीक है ना, पच्चीस सी एम स्क्वायर। और अब ये पाँच है, इनका परिमाप ज्ञात करेंगे तो परिमाप ज्ञात करने का सूत्र क्या है, चार गुणा भुजा है, तो यहाँ लिखेंगे चार गुणा भुजा कितनी, पाँच है ना, पाँच गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, बीस। अब परिमाप यहाँ पर बीस आ गया और क्षेत्रफल कितना आ गया, पच्चीस आ गया, ठीक है ना। तो इनका मान ये चार रखा है तब सोलह सोलह आए हैं, नहीं तो पाँच रख दिया तो क्षेत्रफल पच्चीस आ गया और परिमाप कितना आ गया, बीस आ गया। अपने जो एक विकर्ण शब्द आपने सुना होगा, विकर्ण, क्या विकर्ण क्या है, देखिए विकर्ण इस प्रकार की यदि आपको कोई रेखा दिखे बिल्कुल सीधी, आकृति को दो भागों में बांट रही है, ठीक है ना। विकर्ण यानी एक कोने से विपरीत कोने को जोड़ने वाली रेखा। परिभाषा क्या होगी, वर्ग के एक कोने को एक कोने को विपरीत कोने से जोड़ने वाली रेखा। विपरीत यानी जिसे ये इनके विपरीत है ना, बिल्कुल सामने एक कोने को विपरीत कोने से जोड़ने वाली रेखा, विपरीत कोने को जोड़ने वाली रेखा को क्या कहेंगे, विकर्ण कहेंगे।
देखिए मतलब जो ये रेखा इनको देख करके परिभाषा बनाई जा सकती है। इस कोने को इस कोने से जोड़ा है, विपरीत हो गया ना, तो यानी एक कोने को दूसरे कोने से जोड़ने, विपरीत कोने से जोड़, जोड़ने वाली रेखा जो विकीर्ण कहलाती है। अब विकीर्ण का यदि आपको मान ज्ञात करना का कह दिया जाए तो कैसे करोगे? जैसे विकीर्ण है ना ये, इनकी लंबाई का नाप कितना है, तो आप है, मैंने सबसे पहले आपको एक पाइथागोरस प्रमेय के बारे में पढ़ाया था और इसमें इस प्रकार की एक त्रिभुज की आकृति थी। अब इसका मान चार, इसका मान पाँच है, ये ज्ञात करनी है इनके सामने वाली भुजा कौन सी कहलाती है, कर्ण कहलाती है। तो कर्ण का सूत्र लगा करके आप इस विकीर्ण की लंबाई ज्ञात कर सकते हो, ठीक है ना।